Sunday Brunch के 19वें episode में आप सभी का स्वागत है। इंडिगो एयरलाइन ने 500 Airbus A three two zero aircraft की बड़ी order लगाई है और यकीन मानिए ये बहुत ही बड़ा order है। इन एयरक्राफ्ट की डिलीवरीज 2030 से 2035 के बीच में होंगी और ये कमर्शियल aviation के इतिहास की सबसे बड़ी order है। दुनिया के इतिहास में किसी कंपनी ने इतनी बड़ी order नहीं लगाई है। इसकी टोटल ऑफिशियल कीमत है पचपन बिलियन डॉलर और साथ ही सत्तावन दशमलव पांच प्रतिशत के डोमेस्टिक मार्केट शेयर के साथ ही इंडिगो इंडिया की लार्जेस्ट एयरलाइन है। इनफैक्ट इंडिगो उन चंद एयरलाइंस में से एक है जो कि प्रॉफिटेबल है और सबसे बड़ी बात यही है। अदरवाइज आपको पता ही है कि दूसरी एयरलाइंस के क्या हाल है। और इस साल के पहले quarter में इंडिगो का net profit 919 crore है और उनका revenue छिहत्तर दशमलव पांच प्रतिशत से बढ़ा है। इंडिगो के पहले टाटा ग्रुप के Air India ने फरवरी 2023 में सबसे बड़ी कमर्शियल aviation deal साइन की थी 470 पैसेंजर एयरक्राफ्ट्स की। लेकिन अब इंडिगो ने नया रिकॉर्ड बना लिया है और इंडिया का aviation सेक्टर तेजी से बढ़ रहा है और फिलहाल दुनिया का फास्टेस्ट ग्रोइंग मार्केट है। इसीलिए एयरलाइंस जोरों शोरों से एयरक्राफ्ट्स की order लगा रहे हैं। Indian Pet Food Brand Drools ने private equity firm L Catterton से 60 मिलियन डॉलर की फंडिंग उठाई है। ये ड्रूल्स का पहला फंडिंग राउंड था और अब उनका Valuation 600 मिलियन डॉलर का हो गया है। इसके बदले में एल कैटरटून ने 10 प्रतिशत का स्टेक लिया है और ये इंडियन पेट केयर इंडस्ट्री के लार्जेस्ट इन्वेस्टमेंट में से एक है। ड्रूल्स का पेट फूड स्पेस में 38% मार्केट शेयर है। और दोस्तों इंटरेस्टिंग बात देखना, यहाँ पर उनका एफ वाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू का revenue तीन सौ पचपन दशमलव आठ करोड़ का था और प्रॉफिट पैंतीस दशमलव पांच करोड़, लेकिन Valuation 600 मिलियन डॉलर मतलब 4,920 करोड़ रुपए। अगर revenue भी पकड़ लें तो थर्टीन एक्स के revenue मल्टीपल का Valuation हुआ। इसीलिए Shark Tank में भी आपने देखा होगा कि कई स्टार्टअप्स ओवर वैल्यू करते हैं कंपनी को, लेकिन इंडिया में Valuation बढ़ा चढ़ाकर लगाने की तो जैसे आदत ही हो गई है। खैर, Bengaluru based Spacetech startup Digantara ने पीक XV Partners और कलारी कैपिटल से 10 मिलियन डॉलर की फंडिंग उठाई है। पीक XV का पुराना नाम सिकोया कैपिटल इंडिया था और ये उनका इसके अलावा Japanese based venture capital firm Global Brain Campus Fund और आईआईएफएल वेल्थ के फाउंडर्स ने भी इस राउंड में हिस्सा लिया था। Digantara का एम है स्पेस मिशन एश्योरेंस प्लेटफॉर्म यानी स्पेस मैप, जिसके जरिए वो अर्थ के ऑर्बिट में घूमते हुए स्पेस डेब्रिस को ट्रैक करना चाहते हैं। स्पेस में बहुत सारा कचरा होता है जिसे डेब्रिस कहते हैं। वो सैटेलाइट्स और हमारे स्पेस मिशन के लिए हानिकारक हो सकता है। सरकार के पुश के बाद में इंडिया के स्पेस सेक्टर में बहुत सारे स्टार्टअप्स प्राइवेट खिलाड़ी घुस रहे हैं। Rural fintech startup Navadhan ने वरानियम नेक्स्ट जेन से एक दशमलव पांच मिलियन डॉलर यानी कि बारह करोड़ की सीड फंडिंग उठाई है। इस राउंड में उनके पुराने इन्वेस्टर एनी कट कैपिटल और गेम्बा कैपिटल ने भी हिस्सा लिया था। Navadhan छोटे मोटे बिजनेस को बैंक्स और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन से कनेक्ट करता है और इंडिया में micro, small and medium enterprises की भी मदद करता है जिन्हें फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं मिलता है। बैंक भी लोन नहीं देते हैं, ये उनकी मदद करता है। और पता है मजेदार बात यह है कि MSMEs इंडिया के ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट GDP को कंट्रीब्यूट करती है और हंड्रेड मिलियन लोगों को काम देती है, लेकिन फिफ्टीन परसेंट से भी कम बिजनेसेस को बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस लोन देती है। ये बड़ा गैप है। इस फंडिंग से Navadhan एसएन टेक प्लेटफॉर्म में इन्वेस्ट करने वाले हैं। Quick service burger chain Good Flippin' Burgers ने Tanglin Venture पार्टनर से Series A round में चार मिलियन डॉलर की फंडिंग उठाई है। इस राउंड से वो क्विक सर्विस बिजनेस को मजबूत करेंगे और अपने सप्लाई चेन नेटवर्क को भी एक्सपैंड करेंगे। क्यूएसआर को हम और फास्ट फूड रेस्टोरेंट्स के नाम से भी जानते हैं, जैसे कि Burger King, KFC, McDonald, Subway, Pizza Hut, Wendy's, Taco Bell वगैरह वगैरह। लेकिन इंडिया में बहुत कम फास्ट फूड चेन सक्सेसफुली चले हैं। निरूलाज और जंबो किंग उनमें से कुछ नाम है। अगला US based chemical firm Lubrizol Gujarat में बारह crore रुपए इन्वेस्ट करने वाला है। Lubrizol एक स्पेशलिटी केमिकल्स कंपनी है जिसे वॉरेन बफेट की बर्कशायर हैथवे ओन करती है और ये प्रोजेक्ट आदित्य बिरला ग्रुप के ग्रासिम इंडस्ट्रीज के साथ पार्टनरशिप में चलाया जाएगा और ये इंडिया का largest CPVC resin plant होगा और Gujarat के विलायत में सेटअप होगा। इस प्रोजेक्ट से 4000 डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जॉब्स का निर्माण होगा। इसके अलावा Lubrizol Gujarat के दहेज साइट की कैपेसिटी को डबल करने वाला है। Lubrizol इंडिया में उन्नीस में आई थी जब उन्होंने केमिकल एडिटिव्स के लिए इन रीजन मैन्युफैक्चरिंग शुरू किया था। कई बॉलीवुड एक्टर्स भी इन्वेस्ट कर रहे हैं। संजय दत्त ने Mumbai based alcohol beverage startup Cartel and Bros में इन्वेस्ट किया है। ये एक पार्टनरशिप फर्म है जिसे जितिन सुरेश मिरानी, मनीष श्रीचंद परदशानी, रोहन निकलेश निलानी, मुकेश श्रीचंद परदशानी सभी पार्टनर्स और प्रमोटर्स हैं। शिल्पा शेट्टी अपने इन्वेस्टमेंट्स में काफी सक्सेसफुल रही हैं। उन्होंने शार्क गजल अलग के मामा अर्थ में इन्वेस्ट किया था और क्योंकि वो हेल्थ और फिटनेस की शौकीन है, उनके कई इन्वेस्टमेंट हेल्थ और फिटनेस में है। उन्होंने Shark Tank सीजन टू के WickedGud में भी इन्वेस्ट किया था, जिसे टैंक पर कोई डील नहीं मिली थी। तो मुन्ना भाई ने भी अपनी पसंद का फील्ड चूज किया है। Cartel & Bros बाहर का ब्रांड को इंपोर्ट करके इंडिया के मार्केट में रिटेल करता है। उनका पहला प्रोडक्ट है स्कॉच विस्की ब्रांड ग्लेन वॉक। उसके बाद वो वोदका, टकीला और सिंगल माल्ट के साथ में वैसा ही करना चाहते हैं। Edtech unicorn company Physics Wallah Kerala based edtech company Xylem learning में मेजोरिटी स्टेक खरीदने वाले हैं। इस एक्विजिशन से Physics Wallah Xylem का ओनर बन जाएगा और इस परचेज की पूरी कीमत होगी 500 करोड़ रुपए। इंडिया में ऑलरेडी सात एडटेक यूनिकॉर्न है, बायजूस, अनअकैडमी, Physics Wallah, Vedantu, Eruditus, Upgrade और लीड स्कूल। लेकिन इन सारे एडटेक यूनिकॉर्न में Physics Wallah अकेली प्रॉफिटेबल कंपनी है। एफ वाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू में उनका प्रॉफिट अंठानवे करोड़ का था और Xylem खरीदने के बाद वो केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और दूसरे साउथर्न मार्केट में भी एक्सपेंड करेंगे, जहां Xylem का अच्छा खासा बेस है। एडटेक में अकेला ये एक्विजिशन नहीं हुआ है। Google backed edtech platform Adda two four seven ने three D experiential learning based product Viksha को एक्वायर किया है। यस, अड्डा 247 इंडिया का सबसे बड़ा वर्निकुलर लर्निंग प्लेटफॉर्म है। वो public sector banks, government departments और इंडियन रेलवेज के एग्जाम की तैयारी करवाते हैं। अनअकैडमी बैक्ड स्टार्टअप ग्राफी ने सीन्स को एक्वायर कर लिया है। डील के सारे फाइनेंशियल डिटेल्स अभी तक डिस्क्लोज नहीं हुए हैं। सीन्स एक B to B SaaS platform है जो कि cloud based community engagement platform है। क्रेड के सीईओ कुणाल शाह, फ्लिपकार्ट के सीईओ कल्याण कृष्णमूर्ति, उड़ान के सीईओ सुजीत कुमार और अनअकैडमी के को फाउंडर गौरव मुंजाल और रोमन साइनी ऑलरेडी इन्वेस्टर हैं। तन्मय भट्ट और राज समानी ने भी इसे बैक किया है। ये ग्राफी का 2023 का पहला एक्विजिशन है। अडानी ग्रुप ने स्टार्क एंटरप्राइजेस के ऐप ट्रेन मैन को 100% एक्वायर करने के लिए अग्रीमेंट साइन की है और ये agreement Adani digital labs private limited के थ्रू हुआ है, जो अडानी ग्रुप की ओन सब्सिडरी कंपनी है। ट्रेन मैन एक ट्रेन बुकिंग प्लेटफॉर्म है। इस फैसले पर पॉलिटिकली कई स्टेटमेंट्स भी आए कि इससे आईआरसीटीसी की मोनोपोली चली जाएगी वगैरह वगैरह, लेकिन ये सच नहीं है। ट्रेन मैन आईआरसीटीसी का ऑथोराइज पार्टनर है, यानी कि आईआरसीटीसी ने ट्रेन मैन को अपना एपीआई दिया है। एपीआई मतलब होता है एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस, जिससे कि डेटा और इन्फॉर्मेशन को दो कंपनीज के बीच में एक्सचेंज किया जा सकता है। ऐसी इकतीस और कंपनीज हैं, जैसे कि पेटीएम, मेक माई ट्रिप, जहां से ऑनलाइन ट्रेन बुकिंग हो सकती है। यानी कि पेटीएम सिर्फ एक एग्रीगेटर है, आखिरकार आईआरसीटीसी के बिना बुकिंग हो ही नहीं सकती है। यानी कि आईआरसीटीसी की हंड्रेड परसेंट मोनोपोली अभी बनी हुई है और ये खुद आईआरसीटीसी ने क्लैरिफाई कर दिया है। अडानी एंटरप्राइजेस एज कनेक्ट्स के साथ मिलकर ज्वाइंट वेंचर शुरू कर रहा है, जिसके लिए उन्होंने 213 मिलियन डॉलर की फंडिंग उठाई है। इस फंडिंग से वो सड़सठ मेगावाट के दो डेटा सेंटर्स खोलने वाले हैं। ING bank, NV, Mizuho bank limited, MUFG bank limited, Natixis standard chartered bank और सुमितोमो मित्सुई बैंक कॉर्पोरेशन ने फाइनेंस करने के लिए कमिट किया है। लेकिन दूसरी तरफ अडानी के लिए बुरी खबर आई है। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक यूएस के रेगुलेटर्स ने अडानी के खिलाफ सपना इशू किया है। हालांकि अडानी से ऑफिशियल रिप्लाई आया है कि उन्हें ऐसा कोई सपना नहीं मिला है। सपना मतलब होता है एक रिटर्न ऑर्डर जो आपको कोर्ट के सामने जाकर एविडेंस दिखाने के लिए मजबूर करता है। लेकिन जैसे ही ये खबर अखबारों में आई, अडानी के स्टॉक्स की वैल्यू फिर से गिरने लगी है। अब इन्वेस्टमेंट्स और एक्विजिशन की बात तो हो गई है, लेकिन कंपनीज पब्लिक भी की जा रही हैं। इंडिया की large drone manufacturer company Idea Forge का आईपीओ 26 जून को खुलने वाला है। इस आईपीओ से वो 570 करोड़ रेज करने वाले हैं। उन्होंने 2009 में अपना पहला प्रोडक्ट लॉन्च किया था और इनफैक्ट उनका prototype Bollywood movie three idiots में भी इस्तेमाल हुआ था। थ्री इडियट्स में रैंचो जॉय लोबो के फाइनल ईयर प्रोजेक्ट के लिए जो ड्रोन बनाता है वो आइडिया फोर्ज का ही था। आइडिया फोर्ज मुंबई में हेडक्वार्टर्ड है और dual use category civil and defence दोनों में ड्रोन्स बनाते हैं। जब 2008 में मुंबई में 26/11 आतंकवादी हमले हुए थे, तब उन्हें लगा कि अगर वो ड्रोन्स होते तो वो सिक्योरिटी और डिफेंस ऑपरेशंस की मदद कर पाते। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप ऐसे ही टॉपिक्स पर वीडियो पसंद करते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो।